L C M या लघुत्तम समापवर्त्य। दो या दो से अधिक संख्याओं का L C M या लघुत्तम समापवर्त्य वह छोटी से छोटी संख्या होती है जो दोनों संख्याओं का गुणज या मल्टीपल होती है। अलग अलग तरीके हैं जिनसे हम अलग अलग नंबरों का L C M निकाल सकते हैं। लिस्टिंग विधि। पहले दी गई संख्याओं के मल्टीपल्स की सूची बनाइए और फिर सबसे छोटा समापवर्त्य ज्ञात कीजिए यानी कि स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल। आइए नीचे दिए गए कुछ उदाहरणों पर एक नजर डालते हैं। उदाहरण एक, दो और तीन का L C M या लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात कीजिए। सॉल्यूशन। दो का मल्टीपल is equal to दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस। तीन का मल्टीपल is equal to तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, इक्कीस, चौबीस, सत्ताईस, तीस। दो और तीन के कॉमन मल्टीपल्स छः, बारह, अठारह है। अत दो और तीन का लघुत्तम गुणज यानी कि स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल छः है। उदाहरण दो, तीन और आठ का L C M या लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात कीजिए। सॉल्यूशन। तीन का मल्टीपल is equal to तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, इक्कीस, चौबीस। आठ का मल्टीपल is equal to आठ, सोलह, चौबीस, बत्तीस, चालीस। तीन और आठ का कॉमन मल्टीपल्स चौबीस है। अतः तीन और आठ का लघुत्तम गुणज चौबीस है। जब दो संख्याओं में एक के अतिरिक्त कोई कॉमन फैक्टर्स न हो तो उनका L C M या लघुत्तम समापवर्त्य इन दोनों संख्याओं का गुणनफल होता है। उदाहरण एक, तीन और सात का L C M या लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात कीजिए। सॉल्यूशन। तीन और सात का L C M is equal to तीन इंटू सात is equal to इक्कीस। इसका उत्तर है इक्कीस। उदाहरण दो, पाँच और नौ का लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात कीजिए। सॉल्यूशन। पाँच और नौ का L C M is equal to पाँच इंटू नौ is equal to पैंतालीस। इसका उत्तर है पैंतालीस। प्राइम फैक्टर विधि। इस विधि में हम संख्याएं लेते हैं और उन्हें सबसे छोटे संभव अभाज्य गुणक से विभाजित करते हैं। यदि कोई संख्या पूर्ण विभाजित हो जाती है तो हम उसे विभाजित कर देते हैं, अन्यथा हम उसे वैसे ही रखते हैं। अगले चरण में हम इसे अगले संभावित अभाज्य गुणक से विभाजित करते हैं। हम इसे तब तक करते रहते हैं जब तक कि सभी भागफल एक नहीं हो जाते। अंत में हम L C M प्राप्त करने के लिए सभी प्रमुख कारकों को गुणा करते हैं। आइए नीचे दिए गए कुछ उदाहरण देखें।
चार और आठ का लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात कीजिए। सल्यूशन। चरण एक, चार और आठ को दो से विभाजित करें और नीचे भागफल लिखें। चरण दो, दो और चार को दो से विभाजित करें और नीचे भागफल लिखें। चरण तीन, एक और दो में से एक को दो से विभाजित नहीं किया जा सकता है, इसलिए इसे छोड़ दें। दो को दो से विभाजित करें। भागफल एक है, दोनों एक को नीचे लिखें। चरण चार, अब सभी प्रमुख कारकों को गुणा करें। दो इंटू दो इंटू दो is equal to आठ। आठ चार और आठ का लघुत्तम समापवर्त्य आठ है। उदाहरण दो, चार, छह और आठ का लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात कीजिए। सल्यूशन। चरण एक, चार, छह और आठ को दो से विभाजित करें और नीचे भागफल लिखें। चरण दो, दो, तीन और चार को दो से विभाजित करें और नीचे भागफल लिखें। चरण तीन, एक, तीन और दो को दो से विभाजित करें और नीचे भागफल लिखें। चरण चार, एक, तीन और एक में से एक को तीन से विभाजित नहीं किया जा सकता है, इसलिए इसे छोड़ दें।
तीन को तीन से विभाजित करें। भागफल एक है, तीनों एक को नीचे लिखें। चरण पाँच। अब सभी प्रमुख कारकों को गुणा करें। दो इंटू दो इंटू दो इंटू तीन is equal to चौबीस। आधा चार, छह और आठ का लघुत्तम समापवर्त्य चौबीस है।
Please subscribe, like and share my channel R K Short Movies. Also press bell icon for upcoming educational and entertainment videos.